तो बच्चों आज है 1 अक्टूबर और आज हम पढ़ेंगे अपने 12 मोस्ट इंपोर्टेंट current affairs. तो चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। क्वेश्चंस की ओर चलने से पहले मैं बताना चाहूँगा जो हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे था, यानी कि यस्टरडे वाला क्वेश्चन जो था, जो मैंने आप लोगों से पूछा था, मुझे उसका आंसर जानना है। आपने कमेंट में नहीं बताया, कोई बात नहीं, मैं अभी आपको बताने वाला हूँ कि क्वेश्चन का आंसर क्या था। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। Question of the yesterday, SBI card has launched its new brand campaign dash, यानी कि एसबीआई कार्ड ने अपना नया ब्रांड अभियान शुरू किया। तो हमें जो एसबीआई कार्ड का न्यू ब्रांड कैंपेन था उसका नाम बताना था। जो कैंपेन का नाम था वो था कॉन्टैक्टलेस कनेक्शंस, यानी कि संपर्क रहित कनेक्शन। आपको याद रखना है एसबीआई कार्ड ने एक ब्रांड कैंपेन स्टार्ट किया है, क्या नाम है? कॉन्टैक्टलेस कनेक्शंस। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन होने वाला है। तो चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, when was international translation day observed, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस कब मनाया गया? तो कब मनाया गया? कल मनाया गया था। कल क्या डेट थी? सितंबर 30, यानी कि 30 सितंबर। अब मैं आपको बताना चाहूँगा जो इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ ट्रांसलेटर है वो कब बनी थी? वो बनी थी 1953 में, यानी कि 1953 में। और जो पहली बार इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे मनाया गया, कब मनाया गया था? 1991 में। कब मनाया गया? 1991 में। आपको ये याद रखना है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sonu Sood has been awarded the prestigious dash from the United Nations Development Programme, यानी कि यूएनडीपी। अब हिंदी में पढ़ लेते हैं। सोनू सूद को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी से प्रतिष्ठित डैश से सम्मानित किया गया है। तो कौन सा अवार्ड मिला है सोनू सूद जी को, जो एक अभिनेता हैं, बॉलीवुड एक्टर हैं, तो क्या मिला है? SDG special humanitarian action award, यानी कि एसडीजी विशेष मानवीय कार्रवाई पुरस्कार से नवाजा गया। किसको? सोनू सूद जी को। क्यों नवाजा गया? क्योंकि उन्होंने फ्री एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं बहुत लोगों को, जो माइग्रेंट्स थे उनको उनके घर पहुंचाया है बिना किसी सेल्फ इंटरेस्ट के। तो काफ़ी अच्छा काम किया था कोविड नाइन्टीन के टाइम पे, तो इसी वजह से इनको यूएनडीपी ने अवार्ड दिया है। आपको याद रखना है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, film maker dash has been appointed as the new president of the Film and Television Institute of India FTII Society and the chairman of the FTII Governing Council. यानी कि फिल्म निर्माता डैश को Film and Television Institute of India यानी कि एफटीआईआई सोसाइटी के नए अध्यक्ष और एफटीआईआई गवर्निंग काउंसिल के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। तो किन को किया गया है? शेखर कपूर जी को किया गया है। ये किस मूवीज़ के लिए फेमस हैं? मिस्टर इंडिया जो मूवी थी 1987 में इन्होंने ही बनाई थी। मासूम जो मूवी थी 1983 में इन्होंने ही बनाई थी। एलिजाबेथ जो मूवी थी 1998 में वो इन्होंने ही बनाई थी। और इनको अपॉइंट किसने किया है? इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री ने। तो आपको ये याद रखना है। और एफटीआईआई की स्थापना भारत सरकार ने 1960 में की थी। कहाँ पे की थी? पुणे में। आपको याद रखना है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, veteran writer and critic doctor G S Amur has passed away, he wrote which books. यानी कि वयोवृद्ध लेखक और आलोचक डॉक्टर जी एस अमूर का निधन हो गया है। उन्होंने कौन सी किताबें लिखी हैं? तो उन्होंने कन्नड़ और इंग्लिश में किताबें लिखी हैं। तो कन्नड़ की अर्थलोक, ये भी इनकी बुक है। Colonial consciousness in Commonwealth literature, ये भी उन्हीं की बुक है। और forbidden fruit views on Indo Anglian fiction, ये भी उनकी बुक है। जो ये दोनों बुक्स हैं, फॉरबिडन और कॉलोनियल वाली, ये दोनों इंग्लिश में हैं। और इनको साहित्य अवार्ड भी मिला है, साहित्य अकेडमी अवार्ड और राज्योत्सव अवार्ड और इंडियन लैंग्वेज अवार्ड भी इनको मिला है। तो आपको ये याद रखना है। तो इसका आंसर सही क्या होगा? ऑल ऑफ the above, यानी कि ऊपर की सभी बुक्स इन्होंने लिखी हैं। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है, Flipkart and Bajaj Allianz launched insurance cover related to question mark. यानी कि फ्लिपकार्ट और बजाज एलियांज ने किससे संबंधित बीमा कवर लॉन्च किया है? तो किससे किया है? साइबर इंश्योरेंस कवर इन्होंने लॉन्च किया है। किन्होंने? फ्लिपकार्ट और बजाज एलियांज ने। इन्होंने एक जो साइबर अटैक्स होते हैं, साइबर फिशिंग होती हैं, जो स्पूफिंग होती हैं, सिम जैकिंग होती हैं, काफ़ी सारे जो साइबर फ्रॉड्स होते हैं, उनके लिए, उन एक्टिविटीज़ के लिए इन्होंने एक साइबर इंश्योरेंस कवर निकाला है। इसमें क्या करने वाली है, कस्टमर्स को एक साल के लिए कवर देंगे। कितने रुपए में? 183 रुपीज़ में पचास हज़ार तक का वो कवर देंगे। कौन कंपनी देने वाली है? फ्लिपकार्ट और बजाज एलियांज।
और ये उन्हीं को मिलेगा जिनको डायरेक्टली कुछ लॉस होता है, जिनके साथ फ्रॉड होते हैं। तो जान लेते हैं फ्लिपकार्ट के सीईओ कौन है। तो फ्लिपकार्ट के सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति हैं। और बजाज अलायंस के सीईओ कौन है? वो है तपन सिंघल, आपको याद रखना है। और फ्लिपकार्ट का जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु में है और बजाज अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पुणे में है। तो एक तरफ बेंगलुरु वाले और एक तरफ पुणे वाले। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। NABARD will start sanitation literacy campaign SLC from 2nd October 2020 in which state? यानी कि नाबार्ड 2 अक्टूबर 2020 से किस राज्य में स्वच्छता साक्षरता अभियान एसएलसी शुरू करेगा? तो पहले मुझे बताइए नाबार्ड की फुल फॉर्म। नाबार्ड की जो फुल फॉर्म है वो है National Bank for Agriculture and Rural Development. याद रखनी है आपको, एक बार कमेंट करके भी बताना है। और कौन से स्टेट में एसएलसी का कैंपेन स्टार्ट होने वाला है, कब से? कल से होने वाला है, जो हमारा कल आएगा सेकेंड अक्टूबर गांधी जयंती वाले दिन। तो उस दिन कब कहाँ स्टार्ट करने वाले हैं? कर्नाटका में। और जो इनके प्रेसिडेंट हैं, किसके? नाबार्ड के जो प्रेसिडेंट हैं वो कौन है? गोविंदा राजुलू चिंताला। कौन है? गोविंदा राजुलू चिंताला, आपको याद रखना है, प्रेसिडेंट है किसके? नाबार्ड के। और ये जो कैंपेन है ये चलने वाला है 26 जनवरी 2021 तक। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है seventh question, defence minister Rajnath Singh launched dash during the iDEX event. यानी कि रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने आईडेक्स इवेंट के दौरान डैश को लॉन्च किया। तो किसको किया है? डिस्क फोर को। किसने किया है? राजनाथ सिंह जी ने। अब डिस्क फोर की फुल फॉर्म क्या है? डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज, आपको याद रखनी है। डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज किसके द्वारा स्टार्ट किया गया? राजनाथ सिंह जी के द्वारा। और किस इवेंट के दौरान? आईडेक्स इवेंट के दौरान। ये तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे एट्थ क्वेश्चन पे। हमारा एट्थ क्वेश्चन है, RBI approved BBPS Bharat bill payment system unit to which company? यानी कि आरबीआई ने बीबीपीएस भारत बिल भुगतान प्रणाली यूनिट को किस कंपनी को मंजूरी दी है? तो किस कंपनी को दी है? वैक्रांगी लिमिटेड कंपनी को दी है। किसके रिगार्डिंग दी है? बीबीपीएस।
बीबीपीएस की फुल फॉर्म क्या है? Bharat bill payment system. RBI की फुल फॉर्म क्या है? Reserve bank of India. तो आरबीआई के करंट गवर्नर कौन है? शक्तिकांता दास, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ यानी कि पच्चीसवें गवर्नर हैं किसके? आरबीआई के। आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में है। और एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935 को। कहाँ पे? कोलकाता में। आपको याद रखना है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ninth question, Which court acquitted all 32 accused in the Babri Masjid demolition case? यानी कि बाबरी मस्जिद विध्वंस मामले में सभी 32 आरोपियों को किस अदालत ने बरी कर दिया? तो किस अदालत ने बरी किया है? सीबीआई कोर्ट ने। सीबीआई कोर्ट के जज कौन थे? सुरेंद्र कुमार यादव। उन्होंने अपना फैसला सुनाते हुए ये कहा है कि जो डिमोलिशन था यानी कि विध्वंस था, यानी कि जो ढाने का प्लान था वो कोई प्लान नहीं था, वो पहले से पूर्व प्री प्लान नहीं था। तो इसी वजह से जितने भी आरोपी थे वे सभी बरी कर दिए गए। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है tenth question, Sheikh Sabah Al Ahmad Al Sabah passed away on September 29, 2020. He was the ruler of which nation? यानी कि शेख सबा अहमद अल सबा का निधन 29 सितंबर 2020 को हुआ था। वह किस राष्ट्र के शासक थे? तो किस राष्ट्र के शासक थे? कुवैत के शासक थे। अब जो न्यू रूलर बने हैं वो कौन बने हैं? उनके हाफ ब्रदर हैं जिनका नाम है शेख नवाफ अल अहमद अल सबा। अल इसलिए है क्योंकि इनकी अल डायनेस्टी है, तो आपको ये याद रखना है। और जो कुवैत है, कुवैत की जो कैपिटल है वो कुवैत सिटी है, आपको ये याद रखना है। और जो कुवैत की करेंसी है वो कुवैती दिनार है, आपने देखी भी होगी एयरलिफ्ट मूवी में। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है eleventh question, who became the new prime minister of Belgium? यानी कि बेल्जियम के नए प्रधानमंत्री कौन बने? तो बेल्जियम के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? अलेक्जेंडर डे क्रो। आपको याद रखना है अलेक्जेंडर डे क्रो। अब जानते हैं बेल्जियम के बारे में। बेल्जियम कहाँ पे है? बेल्जियम एक कंट्री है, कहाँ पे? यूरोप में। बेल्जियम की कैपिटल क्या है? बेल्जियम की जो कैपिटल है वो ब्रसेल्स है और जो करेंसी चलती है वो यूरो चलती है। तो चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। For how much stake in Reliance Retail is General Atlantic investing 36.75 billion rupees? यानी कि रिलायंस रिटेल में कितनी हिस्सेदारी के लिए जनरल एटलांटिक द्वारा 36.75 बिलियन रुपये का निवेश तैयार है। तो कितने परसेंट मिलेंगे रिलायंस रिटेल में, किसको हिस्सेदारी मिलने वाली है?
जनरल एटलांटिक को कितने प्रतिशत जो मिलेगी? 0.84%, यानी कि 0.84% की हिस्सेदारी मिलेगी। किसमें? रिलायंस रिटेल में। किसको मिलेगी? जनरल एटलांटिक को। कितना इन्वेस्ट करने के बाद? 36.75 बिलियन रुपए इन्वेस्ट करने के बाद। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो हमारा है क्वेश्चन ऑफ द डे, आपको बताना है। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। Defence minister Rajnath Singh launched the book a bouquet of flowers written by which author, यानी कि रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने किस लेखक द्वारा लिखित पुस्तक अ बुके ऑफ फ्लावर्स का शुभारंभ किया है? तो आपको बताना है, इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन होगा, आपको बताना है इन ऑप्शंस में से कौन इस बुक के ऑथर हैं। तो चलिए मिलते हैं कल, कल हम देखेंगे फिर से न्यू current affairs. तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।